Hello guys, welcome back myself S K Agarwal. और आज अपन बात करेंगे खास तौर से देखो अपन एक सीरीज स्टार्ट कर रखी है, इसमें लास्ट क्लास के अंदर भी मैंने 25 क्वेश्चन है वो सॉल्व करवाए थे किसमें, AGRICULTURE BIOTECHNOLOGY में, क्योंकि एग्रीकल्चर बायोटेक की जो ASRB की नेट होने वाली है या फिर अपन कहें ICAR की नेट कंडक्ट होने वाली है, 27 अप्रैल को इसकी एग्जाम है। तो सभी स्टूडेंट्स जो भी खासतौर से एग्रीकल्चर बायोटेक से बिलोंग करते हैं उन सभी के स्टूडेंट्स के लिए अपन नेक्स्ट क्वेश्चन इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं, क्योंकि 2-3 दिन अगर बाकी हैं तो उनमें से मैक्सिमम जितने क्वेश्चन होंगे अपन उन सभी क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे कि जाके आप जैसे एग्जाम में बैठते हो सभी क्वेश्चन आपको रिपीट हो और इनमें से काफ़ी क्वेश्चन आपको एग्जिट मिलेंगे यूँ के यूँ, तो आपको वहाँ पर बेनिफिट हो सकता है। इसलिए डेली इस क्लास को ज़रूर देखें आप। तो सबसे पहले अपन क्वेश्चन नंबर इसमें देखते हैं 26 पर, ठीक है। यहाँ पर अपन देखें Eco R I is an enzyme that cut, तो किसको कट करते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है डीएनए, टीआरएनए, एमआरएनए और हिस्टोन। तो यहाँ पर डीएनए को ये कट करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा आ जाएगा अपना, A option is the right option. Next question अपन देखते हैं 27 के अंदर देखो, यहाँ पर इसमें थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है। एम ये among existing technologies which of the following vector system would you prefer to use generating a library 140 kilo base pair. आप कोई भी फ्रेगमेंट्स हैं जिनकी साइज जो है 140 किलो बेस पेयर के आसपास है, अगर आप उन फ्रेगमेंट्स की किसी वेक्टर के थ्रू कॉपी करना चाहते हो तो कौन सा वेक्टर आपके लिए सुटेबल होगा अगर उसकी साइज 140 के बी है किसी डीएनए फ्रेगमेंट की तो, ठीक है। Eukaryotic genome DNA fragments while giving due to the consideration size as well as stability of the insect, मतलब हाँ इंसेक्ट। तो इसके लिए कौन सा वेक्टर आप ज़्यादा यूज में लोगे, तो देखो इसमें दिया गया है ऑप्शन में phage, cosmid, bacterial artificial chromosomes और ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स। तो जब 140 की बात आती है तो 300 से नीचे की बात आई, इसका मतलब अपने कह सकते हैं 300 से नीचे की अगर बात आई तो उसका मतलब इसमें कौन सा होगा, बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम के द्वारा आप इसको कॉपी कर सकते हो, ठीक है। किस द्वारा कर सकते हो, बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम के द्वारा कर सकते हो। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम आ जाएगा। अगर यहाँ पर 300 से अधिक लॉन्ग के बी डीएनए की यदि साइज की कॉपी पूछा जाए तो आप कौन सा यूज में लोगे, वाई ए सी, 3000 तक या 2000 तक आप इसको यूज में ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर 140 के भी पूछा है तो यहाँ पर आप बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम को यूज में ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखिए, ये क्वेश्चन देखो भी रिपीट होते हैं 140 किलो वाला है ना।
नेक्स्ट आप देखो इसमें which of the following, which of the following good crop has recently been genetically engineered to obtain edible vaccine, मतलब खाने वाले जो वैक्सीन हैं, to develop immunity against hepatitis B. Hepatitis B के अगेंस्ट में ऐसे फ्रूट्स या ऐसे प्लांट के पार्ट जिनको अपन खाते हैं और अपनी बॉडी के अंदर उन हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट में क्या बन रही है, एंटीबॉडीज जा रही है। तो ऐसी वैक्सीन जो एडिबल वैक्सीन अपन कहते हैं, तो कौन से क्रॉप से इनका प्रोडक्शन किया जा रहा है, जैसे बनाना है, पोटैटो है, टोमेटो है और मेज है। तो हेपेटाइटिस बी की अपन बात करते हैं, इससे रिलेटेड जो वैक्सीन है, एडिबल वैक्सीन है, वो खासतौर से पोटैटो से तैयार की जा रही है। तो इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा आ जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें, यहाँ पर 29 में देखें, the technique use to synthesize large quantities of the specific DNA, large quantities particular DNA की कॉपीज को, बड़ी कॉपीज को, fragment without cloning it is called. किसी भी क्लोनिंग के द्वारा, मतलब या फिर अपन कहें किसी भी वेक्टर के रहित अगर आप किसी भी जीन की मल्टीपल कॉपीज बनाना चाहते हो, किसी स्पेसिफिक फ्रेगमेंट की कॉपीज बनाना चाहते हो, तो वो किसके द्वारा बना सकते हो। तो यहाँ पर देखो इसमें दिया है gene replication, gene amplification, gene polymerization और जीन डुप्लीकेशन। तो यहाँ पर सबसे बेस्ट आंसर आ जाएगा जीन एम्प्लीफिकेशन। जीन की एक स्पेसिफिक जीन की एक स्पेसिफिक डीएनए फ्रेगमेंट की मल्टीपल कॉपीज प्राप्त कर सकते हो आप बाय पीसीआर। तो यहाँ पर जीन एम्प्लीफिकेशन इसका बेस्ट आंसर होगा, राइट आंसर होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें, एक इसमें देखो electroporation is a technique commonly used in. Electroporation जो टेक्निक है वो कहाँ पे यूज में आती है। देखो एक तो इलेक्ट्रोफोरेसिस होता है, इलेक्ट्रोफोरेसिस का मतलब तो है किसी भी बायोमोलिक्यूल्स लाइक एज डीएनए और मतलब न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन्स, उनको आप उनके साइज के अकॉर्डिंग अरेंज करते हो या सेपरेट करते हो, वो तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है। इसमें पूछा है इलेक्ट्रोपोरेशन। इलेक्ट्रोपोरेशन का मतलब होता है किसी भी करंट के कारण से यदि छोटे-छोटे पोर का फॉर्मेशन होता हो, सेल के अंदर छोटे-छोटे पोर्स का फॉर्मेशन होता हो, तो उसे अपन क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोपोरेशन। इलेक्ट्रिक करंट के कारण से होने वाले छोटे-छोटे पोर किसमें, सेल के अंदर। तो ये मेथड खासतौर से दो प्रोटोप्लास्ट या दो सेल को मर्ज करने के लिए यूज में आती है, दो सेल के हाइब्रिड बनाने के लिए काम आती है। ठीक है, तो यहाँ पर electroporation is a technique commonly used in, तो यहाँ पर आ जाएगा सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन के अंदर, क्योंकि सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन के अंदर किसी भी दो सोमेटिक सेल्स का क्या कराते हैं अपन, फ्यूजन करवाते हैं, लाइक एज प्रोटोप्लास्ट हाइब्रिडाइजेशन। तो इसका राइट आंसर जो है वो आज कौन सा आ जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। 31 नंबर में क्वेश्चन देखो, which of the following Is a genetically engineered antiviral protein. ये क्वेश्चन हमेशा इस एग्जाम में पूछा जाता है भाई, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है लगभग हर एग्जाम में या फिर अपन कहें एग्रीकल्चर के अंदर खास तौर से क्वेश्चन पूछा जाता है, कैसे, कौन सी एंटीवायरल प्रोटीन्स प्रोड्यूस की जाती है, तो कौन सी होती है? एंटीवायरल इंटरफेरॉन्स होती है, अपन सभी जानते हैं। तो इंटरफेरॉन जेनेटिकली इंजीनियर्ड बनाई जाती है, मतलब मॉडिफाई करके बनाई जाती है। तो इसका राइट आंसर जो है वो भी कौन सा हो जाएगा? इंटरफेरॉन इसका बेस्ट आंसर होगा। आगे अपन देखें बत्तीस नंबर में देखिए, gene responsible for insulin production was isolated from human and transfer first into, कि जो इंसुलिन का जीन है, इंसुलिन का जीन है खास तौर से जो ग्लूकोज के लेवल को क्या करता है, कम करता है, ग्लाइकोजन का सिंथेसिस करता है, ठीक है। जिनमें इंसुलिन का प्रोडक्शन नहीं हो पाता है किसी पेशेंट के अंदर, किसी व्यक्ति के अंदर, तो वहाँ पर ग्लूकोज का लेवल धीरे धीरे बॉडी के अंदर बढ़ने लगता है, जिसे अपन क्या कहते हैं, डायबिटीज़ कहते हैं। तो डायबिटीज़ के ट्रीटमेंट के लिए आपको इंसुलिन का कहीं ना कहीं इंसर्ट करना पड़ेगा आपकी बॉडी के अंदर। तो इंसुलिन का सिंथेसिस करने के लिए सबसे पहले जो इंसुलिन का जीन है ह्यूमन से, वो किसके अंदर डाले गए थे, तो ई कोलाई के अंदर डाले गए थे और ई कोलाई से इंसुलिन का सिंथेसिस किया गया था। तो इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा आ जाएगा, एस्चेरिचिया ई कोलाई, इसका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर देखो भी थर्टी थ्री के अंदर अपन देखें, production of human protein in bacteria by genetic engineering is possible, ठीक है ना। Production of human protein in bacteria, bacteria के अंदर ह्यूमन की प्रोटीन्स का भी सिंथेसिस किया जा सकता है by genetic engineering, genetic engineering के द्वारा इज पॉसिबल, यह पॉसिबल है। क्यों है? क्योंकि a human chromosome can replicate in bacteria cell. क्या ह्यूमन के जो क्रोमोसोम वो बैक्टीरिया में रेप्लिकेट कर सकते हैं? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन में अपन देखें, the mechanism of gene regulation is identical in human and bacteria, bacterial cell can carry out M R N A splicing reaction, the genetic code is universal. इसका राइट आंसर आएगा जेनेटिकल कोड यूनिवर्सल, क्योंकि प्रोटीन जो अपनी प्रोटीन है वो बैक्टीरिया में भी सिंथेसिस की जा सकती है, क्योंकि जो एमिनो एसिड अपने अंदर कोड होते हैं वही एमिनो एसिड किसमें होते हैं, बैक्टीरिया में होते हैं। क्योंकि एमिनो एसिड के कोड करने वाले जो कोडोन्स होते हैं वो कोडोन्स क्या होते हैं, यूनिवर्सल सेम होते हैं, सभी ऑर्गेनिज्म में सेम होते हैं। कुछ अपवाद है वो अलग बात है, लेकिन लगभग अपन कह सकते हैं नियर, नियर यूनिवर्सल कोडोन्स। तो इसका राइट आंसर है कि इनके जेनेटिक कोड सेम होते हैं, इसलिए ह्यूमन की जो प्रोटीन्स है उनको बैक्टीरिया के अंदर भी सिंथेसिस किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें thirty four, Which of the following bacterial bacteria has found extensive using in genetic engineering work in plants? Which of the following bacteria, कौन सा bacteria has found extensive use in genetic engineering, जो प्लांट में मोस्टली जेनेटिक इंजीनियरिंग मतलब कोई भी जीन का ट्रांसफर करना, जीन का इंसर्ट करना, उन सभी कामों के अंदर कौन सा बैक्टीरिया यूज में आता है? Agrobacterium tumefaciens, Xanthomonas citri, Clostridium septicum और बेसिलस कोगुलेंस। तो इसका सीधा सा ऑप्शन आ जाएगा अपना कि जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस है वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है जो प्लांट के अंदर जीन ट्रांसफ़र करने के लिए यूज में लिया जाता है, जो एक soil gram rod shaped negative bacteria है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें 35 के अंदर, यहाँ पर देखो भाई, which following characteristics make the endonuclease restriction enzyme. Restriction endonuclease enzyme के बारे में पूछा गया है character. Restricted infection of bacteria by certain viruses. ये क्या करता है, बैक्टीरिया कोई सेल होती है, बैक्टीरियल सेल के अंदर बाहर से इन्फेक्शन करने वाले जो भी, अ, वायरसेस हैं उनके अपने क्या बोलते हैं, बैक्टीरियोफेज बोलते हैं। उन बैक्टीरियोफेज के इन्फेक्शन को क्या करते हैं, रोकते हैं, क्योंकि जो वायरस का डीएनए जो बैक्टीरिया के अंदर इंसर्ट करता है उनको क्या करते हैं, ये तोड़ देते हैं, जिसके कारण से उनकी कॉपीज ना बन पाए बैक्टीरिया के अंदर। ठीक है, तो उनसे प्रोटेक्शन करते हैं by degrading viral DNA. Viral DNA सही है ये तो सेंटेंस। ठीक है, सेकंड देखें, ability to cut only the double strand DNA, ये भी ठीक है। अगला देखें, ability to cut DNA into specific fragment, specific fragment को कट कर सकते हैं। Containing identical, identifiable genes, identifiable genes at any position, कोई भी स्पेसिफिक जो पोजीशन है वहाँ पर ये कट कर सकते हैं। इसका मतलब तो तीनों सेंटेंस सही है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, तो ठीक है ना। तो यहाँ पर पूछा है select the answer code are below, ठीक है ना, करेक्ट पूछा भाई इसमें, तो करेक्ट तो मैंने बता दिया आपको करेक्ट क्या है, तीनों ही करेक्ट है, पहला दूसरा तीसरा, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें 36 में अपन देखें, antibodies cure disease by. Antibodies जो है अपने बॉडी के अंदर बनती है, किसके अगेंस्ट बनती है कि बॉडी के अंदर कोई भी पार्टिकल्स, कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स, कोई भी एंटीजन्स अपनी बॉडी में जब एंटर करता है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट करने के लिए, उसकी एक्टिविटी को सप्रेस करने के लिए, दबाने के लिए एंटीबॉडीज़ बनती है और उनके साथ बाइंड होती है और उनकी प्रॉपर्टीज़ को क्या करते हैं, दबा देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं। ये उनका काम है एंटीबॉडी का। तो यहाँ पर पूछा एंटीबॉडी अपने डिजीज़ में काम आती है, डिजीज़ को रोकने के लिए काम आती है, ऐसा क्या करती है एंटीबॉडी? रिमूविंग पेन, पेन को कम करती है, competitive inhibition, turning the pathogen out of body, क्या पैथोजन को बाहर भगाती है बॉडी से, नॉन ऑफ वो इनमें से कोई नहीं, तो सीधा सा है ऑप्शन बी आएगा।
कॉम्पिटिटिव इनिबिशन, उनको क्या करता है, उनकी प्रॉपर्टीज़ को ये न्यूट्रलाइज करता है, उनकी प्रॉपर्टीज़ को दबाता है, इनिबिट करता है उनके, ठीक है ना, एंटीजन को। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें, northern hybridisation involve. Northern hybridisation का नाम सीधा सा है भाई, कोई भी आरएनए को आप आइडेंटिफाई करना चाहते हो, आरएनए की सीक्वेंसिंग आइडेंटिफाई करना चाहते हो, तो उसके लिए आरएनए को आप आइडेंटिफाई करना चाहते हो, मतलब आरएनए स्पेसिफिक टेक्निक जो होती है उसे अपन क्या बोलते हैं, नॉर्दर्न हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं। नॉर्दर्न हाइब्रिडाइजेशन के अंदर जो प्रोब होता है वो भी आरएनए हो सकता है और जिसको आइडेंटिफाई करना चाहते हो वो भी आरएनए हो सकता है। इसका मतलब आरएनए आरएनए को इसमें यूज में ले सकते हो। तो इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा आ जाएगा, आरएनए आरएनए आ जाएगा। एक कंडीशन और मैं बता दूँ, आरएनए आरएनए की बजाय अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो डीएनए आरएनए आपको करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें प्रोब जो है वो डीएनए भी हो सकता है, ठीक है ना, ये इसका राइट आंसर होगा। लेकिन यहाँ पर आरएनए आरएनए इसलिए अपन पहले प्रीफर इसको करेंगे। थर्टी एट के अंदर देखो भाई, the repetitive DNA used in DNA fingerprinting, DNA fingerprinting में कौन से रिपीटेटिव सीक्वेंस को यूज में लिया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन देख, देखो V N T R, L T R, R A P D और R F L P D, R F L P, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है variable number of tandem repeats, variable number of tandem repeats हमेशा यूज में आती है फिंगरप्रिंटिंग मेथड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा राइट आंसर आ जाएगा ए ऑप्शन, इसका बेस्ट आंसर होगा। बी वाला है लॉन्ग टर्मिनल रीजन, ठीक है ना, और ये आगे मेथड है ही। इसमें सेकंड ऑप्शन आगे अपन देखें, थर्टी नाइन का क्वेश्चन देखें, the presence of telomerase in cell act in. Telomerase खासतौर से देखो भाई किस में पाया जाता है, मैं आपको बता दूं, कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, इस बार भी आपके याद रखना ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। टीलोमरेज की जब भी बात आती है तो टीलोमरेज कहीं भी पाया जाता है, तो एक तो स्टेम सेल में, एम्ब्रियोनिक सेल में, मतलब फोइटल सेल, ठीक है। इसके अलावा अपन बात करें ट्यूमर सेल्स में, कैंसर सेल्स में, सभी प्लांट सेल्स में, मतलब सोमेटिक सेल्स में नहीं पाया जाता है टीलोमरेज। टीलोमरेज का काम क्या है, क्रोमोसोम की जो लंबाई है, ये क्रोमोसोम की है, इनकी जो लेंथ है इनको मेंटेन करना, इनके जो एंड है इनके एंड को सिंथेसिस करना टीलोमरेज। सोमेटिक सेल्स में इनको सिंथेसिस नहीं कर सकता ये, क्योंकि सिंथेसिस होता ही नहीं है, मतलब टीलोमरेज होता ही नहीं है तो सोमेटिक सेल्स में। लेकिन सोमेटिक्स अपन बात करें स्टेम सेल्स की, स्टेम सेल्स में, ट्यूमर सेल्स में, कैंसर सेल्स में, उनमें टीलोमरेज पाया जाता है, जिसके कारण से क्रोमोसोम की जो लेंथ है उसको मेंटेन करके रखता है, जिसके कारण से सेल कंटिन्यू डिवाइड करती रहती है। और नॉर्मल सेल्स में जैसे जैसे डिवीजन करेगा वैसे वैसे क्रोमोसोम धीरे धीरे शॉर्ट होता जाता है, लास्ट के अंदर वो सेल की डेथ हो जाती है। इसका मतलब जो ये टीलोमरेज है कहाँ काम आ सकती है, जो कैंसर है उसकी थेरेपी में काम आ सकती है, क्योंकि आप ट्यूमर, किसी भी ट्यूमर कैंसर की सेल्स के अंदर जो टेलोमरेज एंजाइम एक्टिवेट हो चुका है उसको आप सप्रेस कर दो, तो वहाँ पर किस में काम आ जाएगी? तो इसका राष्ट्र इसमें ऑप्शन देखो, एंटी कैंसर थेरेपी में यूज़ में आ सकता है, कैंसर को रोकने में, ठीक है, इसलिए टेलोमरेज को यूज़ में ले सकते हैं एंटी कैंसर थेरेपी में। इसका राइट आंसर ए आ जाएगा। आपको क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो पहचाननी है कि इसमें बेस्ट ऑप्शन, बेस्ट अप्रोप्रिएट क्या हो सकता है, ठीक है ना। यहाँ पे देखो आपको मैच करना भी लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड से। देखो बीटी कॉटन, बीटी कॉटन किसके अगेंस्ट में बनाया गया था? बीटी कॉटन किसी भी पेस्ट, तो जो पेस्ट होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, वो इनको ना खाए, इसलिए होता है उनके रेजिस्टेंट बनाने के लिए। तो यहाँ पर ऑप्शन अपन देखें, बीटी कॉटन जो है वो खास तौर से किसके लिए गया था, बनाया गया था? तीन, पेस्ट रेजिस्टेंस के लिए बनाया गया है। सेकंड देखें फ्लेवर सावर टोमेटो, ये अपनी लाइफ को बढ़ाने के लिए खास तौर से, ठीक है, तो ये इम्प्रूव सेल्फ लाइफ, अपनी लाइफ को बढ़ाने के लिए यूज़ में लिया गया, बनाया गया था ये। तो ए में तो आ जाएगा तीन, बी में आ जाएगा एक। अब बात करें अपन राउंड अप रेडी सोरगम, इसको किस लिए बनाया गया था? तो ये बनाया गया था हर्बिसाइड टॉलरेंस के लिए। अब गोल्डन राइस की बात करें तो अपन जानते हैं गोल्डन राइस में विटामिन ए की भरपूर मात्रा बनाने के लिए, विटामिन ए का लेवल बढ़ाने के लिए, बीटा कैरोटीन का लेवल बढ़ाने के लिए, तो इसका यूज में आ जाएगा इम्प्रूव न्यूट्रिशनली क्वालिटी। तो इसमें फोर्थ के अंदर, डी के अंदर क्या आ जाएगा, दो नंबर का। इस प्रकार से ऑप्शन आप इसका निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें forty one, a genetically engineered microbes utilised for cleaning of cleaning oil spills spiles, मतलब ऑयल से रिलेटेड जो भी कंटेंट है उनको क्लीन करने के लिए, उनको सफाई करने के लिए कौन सा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म या माइक्रो ऑर्गेनिज्म बनाया गया है? तो कौन सा बनाया गया है? स्यूडोमोनास पुटिटा। स्यूडोमोनास पुटिटा है वो बनाया गया है खासतौर से ऑयल कंटेंट को क्लियर करने के लिए। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा? स्यूडोमोनास पुटिटा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें भाई forty two, the chemical method DNA sequencing is called. देखो दो प्रकार के मेथड होते हैं, एक तो केमिकल मेथड होता है और एक एंजाइमेटिक, मतलब एक होता है केमिकल मेथड और एक होता है एंजाइमेटिक मेथड, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है केमिकल मेथड, केमिकल मेथड के अंदर एंजाइमेटिक मेथड तो होता है, वो तो सेंगर मेथड होता है। यहाँ पर पूछा केमिकल मेथड, तो केमिकल मेथड कौन सा होता है? मिक्जम एंड गिलबर्ट मेथड। तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं, देखो इसमें ऑप्शन में दिया गया है, इसमें ऑप्शन फोर्थ देखो आप, तो जो केमिकल मेथड है वो क्या है, मिक्चम एंड गिलबर्ट मेथड को वही दूसरा नाम है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखिए, इसमें ऑप्शन देखो, which of the following plasmid vector was constructed by combining centromere, जिसमें सेंट्रोमियर प्रेजेंट हो ऐसा वेक्टर, सेंट्रोमियर टेलोमियर भी प्रेजेंट हो, and autonomously repeating sequence A R S, A R S sequence भी इसमें प्रेजेंट हो, मतलब यूकैरियोटिक सभी करेक्टर्स प्रेजेंट हो। तो सीधा सा बात है, ये सभी करेक्टर्स किसमें प्रेजेंट है, वाई ए सी में प्रेजेंट है। इस आर्टिफिशियल क्रोमोसोम में तीनों चीज़ें प्रेजेंट है। तो यहाँ पर देखो ऑप्शन अपना सी, इस आर्टिफिशियल क्रोमोसोम के अंदर तीनों करेक्टर प्रेजेंट है, इसका राइट आंसर सी ऑप्शन आएगा। आगे देखो, इस artificial chromosome vector contain selectable marker, इसमें सिलेक्टेबल मार्कर पाया जाता है। लॉस ऑफ विच मार्कर, और ये जो मार्कर है वो लॉस हो जाता है कब, at the cloning site distinguish the relegating Y A C from the original vector marker. जैसे ही कोई जीन इसमें इंसर्ट करते हैं उस टाइम पे उसका जो मार्कर जीन है वो नष्ट हो जाता है। कौन सा मार्कर जीन नहीं होता फिर उसमें, कौन सा लॉस होता है, तो जो एस यू पी फोर है वो उस टाइम पर लॉस हो जाता है जब आप इसको मॉडिफाई कर देते हो जीन इंसर्टिंग करने के बाद। तो कौन से जीन का लॉस होता है, तो ये एस यू पी फोर का लॉस हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखिए 45 के अंदर, which of the following method of the plant transformation can be used introducing a gene into chloroplast genome. तो किसी भी प्लांट सेल के क्लोरोप्लास्ट जीनोम के अंदर आप फॉरेन पार्टिकल्स या फॉरेन कोई डीएनए को आप इंसर्ट करना चाहते हो तो उसमें कौन सा मेथड यूज में आता है, तो यहाँ पर देखो agrobacterium mediated transformation, particle delivery system, electroporation और परमेबलाइजेशन। तो ये जो ऑप्शन है पार्टिकल डिलीवरी सिस्टम सबसे बेस्ट ऑप्शन है। किसी पार्टिकल के अंदर डीएनए को पैक कर कर उस पार्टिकल को जो, अ, पार्टिकल गन है, गन की सहायता से आप इंसर्ट करो फोर्स के साथ, तो वो क्लोरोप्लास्ट में आप देखकर उसमें इंसर्ट कर सकते हो। इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, तो इसका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर आ जाएगा, particle delivery system. Next question अपन देखें 46 के अंदर, the vector use for genetic transformation of plant is, ठीक है, कौन सा vector used for genetic transformation of plant, plant को जेनेटिकली मॉडिफाई करने के लिए कौन सा प्लाज्मिड वेक्टर यूज में लेते हैं, तो टी आई प्लाज्मिड इसका यूज में लेते हैं अपन, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस का टी आई प्लाज्मिड इसका बेस्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें 47 के अंदर, positional cloning to be refer. Positional cloning किसे कहते हैं अपन, किसी पर्टिकुलर चीज़ को, किसी पर्टिकुलर जीन की जीन जो है पर्टिकुलर, उसको आइडेंटिफाई करके उसी की अपन क्या करते हैं, मल्टीपल कॉपीज प्राप्त कर लेते हैं। पीसीआर की सहायता से आप प्राप्त कर सकते हो। तो सबसे पहले उसको आइडेंटिफाई करो पर्टिकुलर जीन की पोजीशन को, उसको आइसोलेट करो और वहाँ से पीसीआर की सहायता से मल्टीपल कॉपीज उसको प्राप्त कर सकते हो। तो पोजीशन क्लोनिंग होगी, पर्टिकुलर पोजीशन की क्लोनिंग है। तो यहाँ पर ऑप्शन देखो, using a selection procedure to clone a cDNA, cloning a portion of gene using PCR, isolating a gene from a specific tissue in which it's being expressed, mapping a gene to a chromosome region and then identify and cloning a genomic copy of the gene from the region. इसमें सीधा सा ऑप्शन बी ऑप्शन देख लो आप, cloning a portion of a gene by using PCR. PCR के सहायता से आप कर सकते हो किसी पर्टिकुलर जीन को आइडेंटिफाई कर कर या उसको आइसोलेट कर कर पीसीआर की सहायता से उसी जीन की आप कॉपी कर सकते हो, पूरे जीन की आवश्यकता नहीं है आपको, ठीक है ना। ये 48 के अंदर देखो, most stable vector insert eukaryotic DNA of 140 K B size is called. ये मैंने आपको बताया था 140 के आसपास अगर आपको पूछा, 300 से नीचे पूछा जाए और वेक्टर पूछा जाए कौन सा वेक्टर आएगा, तो बी ए सी करना आपको। इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, बी ए सी। और अगर 300 से ऊपर पूछा जाए 2000 3000 से बीच में, तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, डी आएगा। फिर वाई ए सी, यहाँ 140 से पूछा है, इसका मतलब बी ए सी। उनचास नंबर का देखो अपन, 49 का, plastids containing replication origin sequence of two different host. दो अलग-अलग डिफरेंट के, अलग-अलग दो, अ, होस्ट के, दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के आप रेप्लिकेशन प्रोमोटर है वो पास में रखते हो, रेप्लिकेशन ओरिजिन सेंटर दो के एक साथ में रखते हो, तो इस प्रकार का वेक्टर कौन सा वेक्टर हो सकता है, एक्सप्रेशन वेक्टर हो सकता है। एक तो उसमें ये होगा कि जिस जीन को एक्सप्रेस कराना चाहते हो उसका होना चाहिए ओरिजिन सेंटर, एक वो होना चाहिए जिस ऑर्गेनिज्म में उसको डाला गया है, इसका मतलब दो उसमें ओरिजिन सेंटर होने चाहिए, एक जिस जीन का कराना चाहते हो, एक जिस ऑर्गेनिज्म में उसको इंसर्ट किया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा C option, expression vector is the best answer, जिसमें दो ओरिजिन सेंटर उपस्थित होते हैं। आज का अपना जो लास्ट क्वेश्चन है 50 नंबर का, वो देखते हैं अपन। Which of the following gene was engineered in Flavr Savr transgenic tomato variety. Flavr Savr technique का मैंने पूछा, बताया भी था लास्ट वीडियो में भी आपको कि इसमें हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है आपको फ्लेवर सावर से, एंटीसेंस टेक्नोलॉजी है, M R N A silencing method है, ठीक है। और कौन से जीन को साइलेंट किया गया था इसमें, तो बीटा पॉलीगैलेक्टुरोनेज को साइलेंट किया गया है। किसके अगेंस्ट सेंस टेक्नोलॉजी यूज में ली गई है, तो बीटा पॉलीगैलेक्टुरोनेज जो एंजाइम है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी के अंदर, इसको शांत करने के लिए, इसको साइलेंट करने के लिए इस मेथड को यूज में लिया गया था, क्योंकि ये एंजाइम क्या करता है, इसके सेल वॉल को धीरे धीरे डिग्रेड करने लगता है, जिसके कारण से जो टमाटर हैं वो धीरे धीरे कैसे होने लगते हैं, सॉफ्ट होने लगते हैं। सॉफ्ट का मतलब धीरे धीरे पिलपिले होने लगते हैं और कुछ टाइम के बाद में वो उनके सेल वॉल डिग्रेड हो जाएगी और वो सड़ने लगते हैं। उसी के लाइफ टाइम ड्यूरेशन बढ़ाने के लिए आपको इस एंजाइम को रोका गया है, पॉलीगैलेक्टोयूरोनेज को। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन।
इस प्रकार के आज के पचास क्वेश्चन जो हैं वो कंप्लीट होते हैं। पच्चीस क्वेश्चन पहले के थे, पच्चीस क्वेश्चन आज करा दिए मैंने, पच्चीस क्वेश्चन हो सकते हैं थोड़ी देर बाद में और करा दूंगा मैं आपको। तो इस प्रकार से अपन चाहते हैं कि भाई सौ, दो सौ, ढाई सौ जो भी क्वेश्चन हो सके आपको दो तीन दिन के अंदर वो आपको कराऊँ, ताकि आप एग्जाम में जब बैठो आपको बेनिफिट हो सके। इसी के साथ अपना आज का सेकंड पार्ट भी कंप्लीट होता है। Thank you friends.